हेलो स्टूडेंट, मैं Deeksha, welcome to my YouTube channel. हम पढ़ रहे हैं फरवरी 2023 के करंट अफेयर को, जो विजन है इसकी मैगजीन पर आधारित है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं इस मैगजीन के बारे में, और जिसमें अभी तक हमने तीन मेजर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। यह हमारा चौथा मेजर टॉपिक होगा सिक्योरिटी या सुरक्षा से संबंधित पढ़ेंगे। चलिए तो सबसे पहले टॉपिक आता है इसके अंतर्गत समुद्री सुरक्षा। समुद्री सुरक्षा क्या होती है, इससे संबंधित तथ्यों के बारे में, इसका क्या इंपॉर्टेंस है और इसकी सुर्खियाँ वर्तमान में क्या रही हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना के सूचना संलयन केंद्र सूचना संलयन केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र और सेशल्स के regional coordination operation operation centre के बीच समझौता ज्ञापन पर अंतिम रूप दिया गया है। क्या कहा गया है? हाल ही में हाल ही में भारतीय नौसेना के भारतीय नौसेना के सूचना संलयन केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र और सेशल्स के सेशल्स के रीजनल कोऑर्डिनेशन ऑपरेशन सेंटर के बीच एक समझौता ज्ञापन पर अंतिम रूप दे दिया गया। अब पढ़ते हैं सबसे पहले कि इससे संबंधित तथ्य क्या क्या रहे हैं। इसका उद्देश्य रहा है कि समुद्री क्षेत्र से संबंधित जागरूकता को बढ़ाने, सूचनाओं को साझा करने, विशेषज्ञता बढ़ाने के क्रम में आपसी सहयोग को प्रोत्साहित करना है। यह केंद्रों को गैर पारंपरिक समुद्री सुरक्षा खतरों से निपटने के लिए एक साझा समुद्री समझौते को प्रभावी ढंग से विकसित करने हेतु प्रदान करेगा और इन समुद्री सुरक्षा खतरों में पायरेसी, सशक्त डकैती, समुद्री आतंकवाद आदि का में शामिल है। इसी संदर्भ में है। फिर आता है आर सी ओ सी हिंद महासागर आयोग के साथ भी मिलकर काम कर रहा है और यह समझौता ज्ञापन भारत के सागर विजन को मजबूती प्रदान करेगा, इसके संदर्भ में किया गया। पढ़ते हैं I F C और I F C I O R के बारे में, सूचना संलयन केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र के बारे में। इसकी स्थापना 2018 में की गई थी और जिसका उद्देश्य अलग-अलग बहुराष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा केंद्रों के साथ संपर्क स्थापित करना है। तो इसका क्या, कब की गई थी इसकी स्थापना? 2018 में, जिसका उद्देश्य अलग-अलग बहुराष्ट्रीय सुरक्षा केंद्रों के साथ संपर्क स्थापित करने के संदर्भ में की गई थी। यह केंद्र 12 देशों अंतर्राष्ट्रीय संपर्क अधिकारियों की मेजबानी करता है, जिसमें 12 भागीदार देश शामिल हैं, जिसमें Australia, France, Italy, Japan, Maldives, Mauritius, Myanmar, Sri Lanka, Seychelles, Singapore, UK, USA आते हैं। अब आता है हिंद महासागर में व्हाइट शिपिंग से संबंधित कुछ खुफिया जानकारी को एकत्रित और आकलित किया गया है। व्हाइट शिपिंग होता क्या है? व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन का उपयोग वाणिज्यिक और गैर सैन्य व्यापारिक जहाज़ों की पहचान और उनकी गतिविधियों या आवाजाही से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अग्रिम सूचनाओं को साझा करने के लिए किया जाता है।
तो व्हाइट शिपिंग का, का, का उपयोग कहाँ किया जाता है? वाणिज्यिक व गैर व्यापारिक जहाज़ों की पहचान और उनकी गतिविधियों तथा आवाजाही से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अग्रिम सूचनाओं को साझा करने के संदर्भ में इसका उपयोग किया जाता है। अब पढ़ते हैं हिंद महासागर और समुद्री सुरक्षा के बारे में। जो हिंद महासागर और समुद्री सुरक्षा से संबंधित है तो उसके बारे में पढ़ते हैं कि भारत की तटरेखा जो है 7,517 किलोमीटर लंबी है। यह तीनों ओर से हिंद महासागर से घिरा हुआ है। भारत की भारत की इस भौगोलिक स्थिति के कारण इसे समुद्री राष्ट्र भी कहा जाता है। तो इसकी क्या भौगोलिक अवस्थिति है कि भारत को द्वीपीय के तटीय राज्य, जो भारत की ये तटरेखा है ये चारों ओर तीनों ओर से समुद्र से घिरी हुई है, मतलब हिंद महासागर इसको इंडियन ओशियन के द्वारा घेरा गया। और भारत की इस भौगोलिक स्थिति के कारण इसे समुद्री राष्ट्र कहा जाता है और इसकी कुल भौगोलिक जो तटरेखा है वह 7,517 किलोमीटर लंबी है। हिंद महासागर क्षेत्र जो इंडियन ओशन का ये रीजन है, इस रीजन के अंतर्गत क्या क्या इसके भू राजनीतिक, भू आर्थिक और संसाधन गतिविधियों के बारे में पढ़ते हैं। इनके बारे में इसके परिचय के रूप में देखें कि यह अफ्रीका के पूर्वी तट से लेकर ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर फैला हुआ है। आईओआर में पृथ्वी की सतह पर जल का पांचवा हिस्सा है। मतलब ये ऑस्ट्रेलिया की पश्चिमी सतह से लेकर और इसकी अफ्रीका की पूर्वी सतह तक फैला हुआ है। इसकी भू आर्थिक स्थिति के बारे में देखते हैं कि ऑयल के मामले में विश्व का 80 परसेंट से अधिक समुद्री व्यापार हिंद महासागर के द्वारा ही होता है। महासागर चोक पॉइंट के माध्यम से ही होता है और इसमें 40 परसेंट हॉर्मुज जल संधि से होकर गुजरती है। जो हॉर्मुज स्ट्रेट है वह 40 परसेंट यहाँ की ये हॉर्मुज स्ट्रेट है, यह 40 परसेंट इसी जल संधि से होकर गुजरता है। 35 परसेंट मलक्का स्ट्रेट से होकर गुजरता है। 35 परसेंट जो होता है वह मलक्का स्ट्रेट से होकर जो गुजरता है, जो यहाँ पर है। फिर आता है आठ परसेंट जो होता है वह बाब अल मंडेब से होकर गुजरता है। ये तीन संधि है। कौन कौन सी संधि है इसके अंतर्गत आती है? तीन संधि, जैसे एक संधि एक संधि ये बाब अल मंडेब, स्ट्रीट ऑफ हार्मुज और स्ट्रेट ऑफ मलक्का, ये तीनों संधि है, जिसमें हॉर्मुज के अंतर्गत 40 परसेंट और मलक्का के अंतर्गत 35 परसेंट और बाब अल मंडेब के अंतर्गत 8 परसेंट से होकर गुजरती है। अब आता है संसाधन के क्षेत्र में। इस क्षेत्र में विश्व की आबादी का एक बटे तीन भाग भाग और 25 परसेंट भूभाग तथा 40 परसेंट तेल और गैस के भंडार हैं। भू राजनीतिक स्थिति में देखते हैं कि हिंद महासागर दुनिया के दुनिया के सबसे दुनिया के कुछ सबसे महत्वपूर्ण चोक पॉइंट है और इसमें हॉर्मुज, मलक्का और बाब अल मंडेब जल संधि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसके संदर्भ में अब आते हैं समुद्री सुरक्षा के समक्ष चुनौतियों के बारे में। आर्थिक चुनौती जैसे व्यापार मार्ग और संसाधन आदि, समुद्री तटीय सुरक्षा का उपाय पर निर्भर करना, चीन और अमेरिका का बढ़ता प्रभाव, सैन्य में सशस्त्र समुद्री पायरेसी, डकैती आदि, सुरक्षा ढांचे में निहित मुद्दे जैसे अलग अलग देशों में अपने अपने दावे, ओवरलैपिंग वाली समुद्री सुरक्षा, पर्यावरण के संदर्भ में पर्यावरण जलवायु परिवर्तन, भू राजनीतिक में चोक पॉइंट, अन्य चुनौतियों में एक दूसरे से जुड़े संगठित अपराध आते हैं। राष्ट्र समुद्री सुरक्षा से संबंधित पांच सूत्रीय एजेंडा आता है कि बिना किसी बाधा के मुक्ति समुद्री व्यापार ताकि उचित समुद्री व्यापार सुनिश्चित हो सके। समुद्री विवादों का निपटारा शांतिपूर्ण और केवल अंतर्राष्ट्रीय कानून के आधार पर ही होना चाहिए। जिम्मेदारीपूर्ण समुद्री संपर्क को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। गैर राज्य अभिकर्ताओं और प्राकृतिक आपदाओं को उत्पन्न समुद्री खतरों का सामूहिक रूप से मुकाबला करने की आवश्यकता है और समुद्री पर्यावरण और समुद्री संसाधनों का संरक्षण करना चाहिए इसके संदर्भ में। अब आता है समुद्री सुरक्षा के लिए शुरू की गई पहले जो वैश्विक स्तर पर सबसे पहले देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून समुद्री कानून संधि या अंक्लोस के बारे में। अंक्लोस की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। यह विश्व के महासागरों समुद्रों के कानूनों की व्यवस्था के एक व्यापक ढांचे का निर्माण करता है। साथ ही यह महासागरों उनके संसाधनों के प्रयोग को शासित करने के लिए नियमों की स्थापना करता है। क्षेत्रीय संगठन के बारे में Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation, इसकी स्थापना व्यापार उदारीकरण, व्यापार और निवेश सुविधा, आर्थिक तकनीकी सहयोग और व्यापार और निवेश संबंधी संवाद को आगे बढ़ाने के लिए की गई है। देशों के बीच सहयोग के बारे में हिंद महासागर नौसैन्य संगोष्ठी की एक स्वैच्छिक पहल है जो हिंद महासागर क्षेत्र के तटीय देशों की नौसेनाओं के बीच समुद्री सहयोग को बढ़ाने का प्रयास करती है। इन संदर्भ में बिम्स्टेक या बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी का पहल का एक उदाहरण और इसके लिए भारत बहुपक्षीय और द्विपक्षीय सैन्य अभ्यासों का आयोजन कर रहा है। इसमें समुद्री संरक्षा से संबंधित जो पांच सूत्री का फ्रेमवर्क है उसके बारे में पढ़ते हैं। पांच सूत्री फ्रेमवर्क के अंतर्गत आता है कि बिना किसी बाधा के मुक्त समुद्री व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय कानून के आधार पर समुद्री विवादों का केवल शांतिपूर्ण तरीके से निपटारा, जिम्मेदारी से युक्त समुद्री कनेक्टिविटी को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, गैर राज्य अभिकर्ताओं और प्राकृतिक आपदाओं के कारण उत्पन्न समुद्री खतरों का सामूहिक रूप से मुकाबला करना और समुद्री पर्यावरण और समुद्री संसाधनों को सुरक्षित बनाए रखना इसके संदर्भ में। अब आता है भारत द्वारा उठाए गए इस कदमों के बारे में देखते हैं, जैसे सैन्य सुरक्षा के संदर्भ में। भारत परमाणु क्षमता से लैस पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को शामिल कर न्यूक्लियर ट्राइड वाला देश बन गया है। भारत आईओआर क्षेत्र में विशुद्ध सुरक्षा प्रदाता के रूप में उभर रहा है। तटीय सुरक्षा योजना के संदर्भ में गृह मंत्रालय तटीय सुरक्षा, तटीय क्षेत्रों, विशेष रूप से तट के निकट उथले क्षेत्रों में गश्ती निगरानी को सुनिश्चित करने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। समुद्री और तटीय सुरक्षा को मजबूत करने के लिए इस राष्ट्रीय समिति, जिसका उद्देश्य समुद्री और तटीय सुरक्षा से संबंधित सभी मामलों को समन्वित करना है। इसके अलावा निम्नलिखित पहले भी शुरू की गई, जैसे संयुक्त संचालन केंद्र, अंतर एजेंसी समन्वय, राष्ट्रीय कमान नियंत्रण संचार और खुफिया नेटवर्क, बहु एजेंसी समुद्री सुरक्षा समूह, इसके अंतर्गत जो राष्ट्रीय, इसके अंतर्गत कुछ पहले स्टार्ट हुई हैं। अन्य पहलों के अंतर्गत आता है जैसे प्रोजेक्ट मौसम। प्रोजेक्ट मौसम का उद्देश्य है कि हिंद महासागर क्षेत्र में संलग्न देशों के बीच सूचना को आदान प्रदान करना और फिर से शुरू करना और साझा करना है। संधारणीयता को बढ़ावा देने के संदर्भ में भारत ने अपनी नीली अर्थव्यवस्था की पहल के संधारणीय और टिकाऊ तरीके को समुद्री संसाधनों के उपयोग को बढ़ावा दे रहा है। अवसंरचना के संदर्भ में कि इस क्षेत्र में अवसंरचना को बढ़ावा देने के लिए सागरमाला जैसे पहल की शुरुआत की गई है। मानवीय सहायता और आपदा राहत के संदर्भ में भारत आपातकालीन स्थिति के दौरान सबसे पहले सहायता पहुँचाने वाले देशों के रूप में उभर रहा है, जैसे वैक्सीन मैत्री के संदर्भ में। अब आगे की राय में देखते हैं कि समुद्री सहयोग होना चाहिए। समुद्री सहयोग जैसे सभी अंकलोस अंकलोस जैसी अंतर्राष्ट्रीय संधियों को लागू करें और लॉजिस्टिक गतिविधियों में मदद करने में अपने असली सहयोग पर कर सकते हैं। जागरूकता का पैदा करना, एडवांस तकनीकी सूचना साझीकरण और पारस्परिक सहयोग और नीति निर्माण या इसके संदर्भ में आगे के लिए भविष्य के लिए इस कुछ नीतियों को परिभाषित किया गया। अब पढ़ते हैं सागर के बारे में। सागर क्या है? सागर को 2015 में लॉन्च किया गया था। यह भारत की भूख भूमि और द्वीप समूहों के सागरीय हितों की रक्षा करना है। यह राज्य अभिकर्ताओं के बीच सहयोग को बढ़ावा देता है, शांति और स्थिरता का माहौल प्रदान करता है। यह गैर राज्य अभिकर्ताओं द्वारा संचालित पायरेसी से निपटने के लिए अन्य तटीय क्षेत्रों या देशों के तट रक्षक एजेंसियों के महत्व पर बल दिया गया। यह जलवायु परिवर्तन की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए यह व्यापार, पर्यटन अवसंरचना के सहयोग को बढ़ावा पर जोर देता है और इस प्रकार यह समुद्री क्षेत्र के सतत विकास को भी बढ़ावा देता है। अब पढ़ते हैं हिंद महासागर ओशियन के आयोग के बारे में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में एक अंतर सरकारी संगठन के रूप में की गई थी। यह दक्षिण पश्चिमी हिंद महासागर में समुद्री शासन में समन्वय प्रदान करता है। आईओसी में शामिल देश जैसे सेशेल्स, मेडागास्कर, कामोरोस, मॉरिशस और रीयूनियन आइलैंड आते हैं। भारत आईओसी का एक पर्यवेक्षक सदस्य के रूप में कार्य करता है। अब पढ़ते हैं भारत से रक्षा निर्यात के संदर्भ में। हाल ही में प्रधानमंत्री ने एयरो इंडिया 2023 के उद्घाटन के अवसर पर रक्षा निर्यात में 2024 से 2025 तक की अवधि के लिए 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर का लक्ष्य निर्धारित किया है। तो कितने 2024-25 तक कितना बिलियन डॉलर का? 5 बिलियन डॉलर का।
इससे संबंधित लक्ष्य में आता है कि इस लक्ष्य को पहली बार रक्षा उत्पादन नीति 2018 में प्रस्तुत किया गया है। भारत सरकार ने अपनी रणनीतिक में बदलाव किए हैं ताकि विशुद्ध आयातक के बजाय निर्यातक के रूप में देश की पहचान बनाया जा सके। वर्तमान में भारत में 75 देशों के रक्षा उपकरणों का निर्यात कर रहा है तथा भारत में रक्षा निर्यात के संदर्भ में कि रक्षा निर्यात इकोसिस्टम क्या है। रक्षा निर्यात इकोसिस्टम रक्षा निर्यात के अलग अलग आयाम शामिल होते हैं और इसमें समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने से लेकर निर्यात उत्पादों की डिलीवरी तक शामिल होते हैं। भारत सरकार प्राथमिकता के आधार पर रक्षा निर्यात इकोसिस्टम इकोसिस्टम को बढ़ावा दे रही है। इसमें भारत के एक निर्यातक के रूप में उभर सकेगा। डीई के लिए क्या जरूरी है? रक्षा निर्यात इकोसिस्टम या निर्यात अवसंरचना है, व्यापार समर्थन, अनुसंधान एवं विकास संरचना है। निर्यात अवसंरचना के संदर्भ में देखते हैं कि प्रशिक्षण रक्षा उद्योग को शुरुआत में विशेष समर्थन और मार्केट इंटेलिजेंस सिस्टम निर्यात संरचनाओं को बढ़ावा देंगे। व्यापार समर्थन के संदर्भ में विनिर्माण विनियामकीय एजेंसियों के उत्पादन निर्यात अनुपालन दोनों से संबंधित मंजूरी में तेजी लानी चाहिए। अनुसंधान और विकास अवसंरचना के संदर्भ में रक्षा उद्योग को अभी भी अत्याधुनिक रक्षा प्लेटफॉर्म को बढ़ाने हेतु काफ़ी प्रयास करने की आवश्यकता है। रक्षा निर्यात के लाभ एवं आवश्यकता क्यों रही? रक्षा निर्यात को बढ़, निर्यात के बढ़ने से सामरिक राजनयिक लाभ उठाने में मदद मिलती है। विनिर्माण के जरिए रोजगार के अवसर में वृद्धि होती है। उच्च मूल्य वाले निर्यात को बढ़ावा मिलता है और अनुसंधान और विकास में आधार पर मजबूती मिलती है। शीर्ष निर्यातक गंतव्य में देखते हैं जिसे म्यांमार है, थाईलैंड, श्रीलंका और आर्मेनिया आते हैं। रक्षा निर्यात से जुड़ी चुनौतियों के बारे में पढ़ते हैं कि रक्षा निर्यात में विश्वसनीयता से संबंधित क्या चुनौती उठती है। यह एडवांस हथियारों के लिए दूसरे देशों पर निर्भरता के कारण घरेलू रक्षा उत्पादों की विश्वसनीयता कम हो जाती है। उदाहरण के लिए फ्रांस से राफेल का खरीद होना। फिर आता है दूसरा कि सार्वजनिक क्षेत्र पर अति निर्भरता, जिसमें DRDO, ordnance factory board, Hindustan aeronautical limited आदि पर अत्यधिक निर्भरता के कारण रक्षा उत्पादन और निर्यात में लाल फीताशाही जैसी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। राजनयिक के संदर्भ में अल्प सक्रिय राजनयिक प्रयासों के कारण भारत अवसरों का लाभ उठाने में असमर्थ रहा है। जैसे उदाहरण के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड को तेजस मार्क फर्स्ट ए के एक स्क्वाड्रन से मलेशिया से ऑर्डर मिला था। स्क्वाड्रन क्या होता है? आर्म फोर्स स्टेशन होते हैं, से जुड़ी एक फील्ड यूनिट होती है। इसी में अठारह इसका एक स्क्वाड्रन में अठारह विमान होते हैं। अब आता है अवसंरचना की कमी के संदर्भ में। अवसंरचना की कमी पर्याप्त पर्याप्त अवसंरचना की कमी के कारण आयातक मांग पर पूरी तरह पूरी नहीं होती है। यह उन्हें अन्य देशों से सहायता लेने के लिए मजबूर करती है। अनुसंधान और विकास के लिए फंडिंग के मामले में पिछड़ापन, प्रतिस्पर्धा, जैसे अधिकांश देश अमेरिका, फ्रांस आदि के रक्षा उत्पादों को प्राथमिकता देते हैं क्योंकि एडवांस प्रौद्योगिकी के मामले में इनके रक्षा उत्पादन बेहतर होते हैं। फिर आता है जागरूकता की कमी के संदर्भ में कि राजस्व विभाग शुरू की गई ड्यूटी ड्रॉबैक बेनिफिट्स के बाद भी कई निर्यातक इसका फायदा नहीं उठा रहे हैं।
फिर आता है आगे की राय में देखते हैं कि एमएसएमई स्टार्टअप्स या स्टार्टअप्स को सहायता। पीएलआईस के माध्यम से स्टार्टअप के निर्यात क्षमता को उपयोग किया जाएगा, निवेश को बढ़ावा दिया जाएगा और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भारत के विनिर्माण उपक्रम स्थापित करने में रक्षा उद्योग के बड़े भागीदार को बढ़ावा दिया जाएगा। नवाचार और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में भी का प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा। गुणवत्ता आश्वासन और प्रशिक्षण परीक्षण संबंधी अवसंरचना की मांग में बढ़ोतरी की जाएगी। निर्यात संवर्धन परिषद के संदर्भ में इसका गठन किया जाएगा। भारतीय उत्पादों को बढ़ावा मिलेगा, जिससे भारतीय रक्षा क्षेत्र के संदर्भ में व्यापार मेलों, क्रेता विक्रेता बैठकों को आयोजित किया जाएगा। साथ ही भारतीय रक्षा क्षेत्र के रिवर्स बीएसएम भागीदार देशों के इनक्यूबेशन अवसरों को बढ़ावा और ज्ञान साझाकरण की दिशा में प्रयास करना चाहिए। इसके संदर्भ में रक्षा निर्यात के लिए की गई पहलों के अंतर्गत आता है, जैसे पहली पहल make in India. Make in India के तहत सरकार द्वारा उद्योग के उत्पादन को बढ़ावा दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु के रक्षा दो रक्षा औद्योगिक गलियारे के भी स्थापित किए जाएंगे। रक्षा निर्यात को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और निर्यात नीति प्रक्रियाओं को सरलीकरण किया जा रहा है। विदेशी निवेश के संदर्भ में आता है कि स्वचालित मार्ग से चौहत्तर परसेंट और सरकारी मार्ग से सौ परसेंट तक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की अनुमति दी गई है। रक्षा समझौते में ऑफसेट दायित्वों को अनिवार्य करने तथा इस संबंध में बेहतर कदम साबित हो सकता है। यदि भारत दूसरे देशों से कोई रक्षा उपकरण खरीदता है तो उस स्थिति में एक समझौते के तहत अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों पर ऑफसेट दायित्व आरोपित किया जाता है और इसके चलते अंतर्राष्ट्रीय कंपनियां भारत में रक्षा उपकरणों के कुछ या सभी पार्ट्स पर विनिर्माण को घरेलू रक्षा उद्योगों को बढ़ावा देती हैं। सामरिक रक्षा भागीदारी के संदर्भ में होता है। रक्षा उत्पादन में सुधार के संदर्भ में इकतालीस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री को सात पीएसयूज में परिवर्तित कर व्यापारिक परिवेश को मजबूत करने का प्रयास किया गया है। सहायता योजना या पहल के संदर्भ में विशेष रूप से स्टील, सेमीकंडक्टर जैसे क्षेत्रों के लिए उत्पादन से संबंधित प्रोत्साहन पहल योजनाएं शुरू की गई हैं। अनुसंधान और विकास के संदर्भ में सरकार ने दो हज़ार बाईस तेईस में रक्षा अनुसंधान बजट का पैंतीस पच्चीस परसेंट निजी क्षेत्र के लिए निर्धारित किया है। अब संबंधित सुर्खियों के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले जीवंत ग्राम कार्यक्रम के बारे में। जीवंत ग्राम कार्यक्रम केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जीवंत ग्राम योजना या जीवंत ग्राम कार्यक्रम की योजना की मंजूरी दी। यह केंद्र प्रायोजित योजना है। इस योजना के माध्यम से देश के उत्तरी भूसीमा पर स्थित गांवों में आवश्यक अवसंरचना विकास और आजीविका के अवसर पैदा करने हेतु धन उपलब्ध कराया जाएगा। जीवंत ग्राम कार्यक्रम के तहत हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, लद्दाख को शामिल किया गया है। इस योजना की मंजूरी 2022 से 2025-26 तक दी गई है। इस योजना को सीमावर्ती लोगों के जीवन स्तर को सुधारने तथा उनकी गुणवत्ता में सुधार करने तथा पलायन को रोकने में मदद करता है। इससे संबंधित मुख्य विशेषताओं में आता है कि जिला प्रशासन ग्राम पंचायतों के सहयोग से जीवंत ग्राम कार्यक्रम कार्य योजना तैयार करेगा। सामाजिक उद्यमिता और युवा और महिला सशक्तिकरण इत्यादि को बढ़ावा देने के माध्यम से हब एंड स्पोक मॉडल पर आधारित विकास केंद्र निर्मित किए जाएंगे। अड़तालीस सौ करोड़ रुपए के वित्तीय आवंटन में पच्चीस सौ करोड़ का उपयोग सड़कों के निर्माण पर किया जाएगा।
केंद्र और राज्य की योजनाओं की शत प्रतिशत सैचुरेशन सुनिश्चित की जाएगी तथा यह सैचुरेशन का अर्थ होता है कि सभी पात्र लाभार्थियों की योजना से निर्धारित सुविधाएं मिले। इस योजना का सीमा क्षेत्र कार्यक्रम के साथ कोई व्यतिव्यापन नहीं होगा, जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा के स्थित दूरस्थ और दूरगम रहने वाले लोगों की विकास संबंधी आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है। इसके अपेक्षित परिणाम के देखते में देखते हैं कि देश के उत्तरवर्ती देशों में गांव को बारहमासी सड़कों का विकास संभव होना, स्वच्छ पेयजल उपलब्ध होना, सौर एवं पवन ऊर्जा के विकास पर ध्यान देना, मोबाइल और इंटरनेट कनेक्टिविटी का विस्तार, पर्यटन, बहुउद्देशीय स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों का विकास करना चाहिए। सीमा पर अवसंरचना विकास को बढ़ावा देने के लिए मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णय में आता है कि हिमाचल प्रदेश और लद्दाख के बीच सभी महत्वपूर्ण सभी मौसम कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए चार दशमलव एक किलोमीटर लंबी सुरंग सिंकलूला सुरंग को मंजूरी दी गई है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल की सात नई बटालियन को गठन को मंजूरी दी गई है तथा I T P B P गृह मंत्रालय के तहत एक सशस्त्र पुलिस बल है, यह भारत चीन सीमा पर तैनात है। अब पढ़ते हैं सीमावर्ती क्षेत्रों के पास राजमार्ग परियोजना के SOP for highways project and near border के बारे में। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने सीमावर्ती क्षेत्रों के सभी राजमार्ग परियोजनाओं के लिए एसओपी को जारी किया है। यह मानक संचालन प्रक्रिया है जो जोशीमठ संकट को देखते हुए जारी की गई है। इसकी निम्नलिखित पर बल देते हैं। भूस्खलन और आपदा प्रबंधन जैसे पर्यावरण संरक्षण उपाय, ड्रिलिंग या सुरंग खोदने के दौरान बरती जाने वाली सावधानियां, नदी जलग्रहण क्षेत्र और हाइड्रोलॉजी के संदर्भ में। एसओपी एजेंसियों के लिए अनिवार्य रूप से कार्य करती है, जैसे क्षेत्र की पारिस्थितिकी नाजुकता का अध्ययन, भूस्खलन, ढलान और स्थिरता, भूकंपीय गतिविधि के खतरों का व्यापक अध्ययन। फिर आता है राजमार्ग के किनारे हरित पट्टी का निर्माण करना, जोखिम मूल्यांकन और आपदा प्रबंधन और योजना तैयार करने के संदर्भ में आता है। अब आता है एम ओ ई एफ और ए एन सी सी ने पर्यावरणीय प्रभाव मूल्यांकन नीति में बदलाव करते हुए संशोधनों को अधिसूचित किया है। ये संशोधन सीमावर्ती क्षेत्रों के राजमार्ग को पूर्व कल्याण मंजूरी प्रदान करने की छूट देते हैं। यह छूट अंतर्राष्ट्रीय सीमा या नियंत्रण रेखा में 100 किलोमीटर के भीतर आने वाली राजमार्ग परियोजना को दी गई है। सीमावर्ती क्षेत्रों में ऐसी राजमार्ग परियोजनाओं को दी गई छूट सतत विकास की आवश्यकता पर एक नई बहस को जन्म देती है। अब पढ़ते हैं परियोजना के पक्ष में तर्क और परियोजना के विपक्ष में तर्क के बारे में। परियोजना के पक्ष में तर्क देखते हैं कि चीन द्वारा विशाल अवसंरचना निर्माण को देखते हुए ऐसी सामरिक परियोजनाओं में सामरिक महत्व ग्रहण कर लिया है। आपातकालीन स्थिति में सुरक्षा बलों की आवाजाही, तैनाती पैटर्न, लाभमंदी एक महत्वपूर्ण है। ये परियोजनाएं सीमावर्ती क्षेत्रों के पलायन को रोकने में मदद करती हैं तथा पर्यटकों के यात्रा समय, यातायात, भीड़ और उनके द्वारा होने वाले उत्सर्जन को कम करती हैं।
परियोजना के विपक्ष में तर्क देखते हैं कि विस्फोट करने, सुरंग खोदने, डंपिंग और वनों की कटाई के संदर्भ में भूस्खलन और अचानक बाढ़ का खतरा बढ़ जाता है। वृक्षों की कटाई से पर्यावरण का नुकसान होता है। निर्माण गतिविधियों और सड़क वाहनों की अधिक संख्या के कारण वायुमंडल में होने वाले कार्बन उत्सर्जन से क्षेत्रीय जलवायु गर्म हो जाएगी इसके संदर्भ में। अब आता है सैन्य क्षेत्र में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जिम्मेदारीपूर्ण उपयोग के बारे में। सैन्य क्षेत्र में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जिम्मेदारीपूर्ण उपयोग के बारे में 2023 में नीदरलैंड के द हेग में एक आयोजन किया गया। यह सैन्य यह सैन्य क्षेत्र एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जिम्मेदारीपूर्ण उपयोग का विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन होगा और यह घातक स्वचालित हथियारों के प्रसार को रोकने और तेजी से विकसित हो रही सशक्तिकरण तकनीक के आचार नीति और नैतिक कारक को शामिल करने की वैश्विक पहल है। यह तेजी से विकसित हो रही सशक्तिकरण की तकनीक की विनाशकारी क्षति को पहुंचाने में क्षमता रखती है। सैन्य क्षेत्र में एआई की जिम्मेदारीपूर्ण उपयोग के विषय में राजनीतिक एजेंडे के सबसे ऊपर रखा है। ठोस भावी चरणों में योगदान के लिए हितधारकों के व्यापक समूह को एकजुट करना तथा सक्रिय करना है। अनुभवों, सर्वोत्तम प्रथाओं और समाधानों को साझा करके ज्ञान को बढ़ावा देना तथा इसमें वृद्धि करना शामिल होता है। सैन्य क्षेत्र में एआई की भूमिका के बारे में पढ़ते हैं कि सैनिकों को युद्ध क्षेत्र का अनुभव प्रदान करने के लिए प्रशिक्षण और समान परिवेश में अभ्यास की सुविधा होनी चाहिए तथा विशेष रूप से दुर्गम सीमावर्ती क्षेत्रों की स्थितिजन्य जागरूकता प्रदान करने के लिए निगरानी करने में मदद करती है। आक्रामक क्षमता प्रदान करना और स्वचालित सशस्त्र ड्रोन जैसे लक्ष्यों की निशाना बना सकते हैं। सैन्य क्षेत्र में एआई से उपयोगी से जुड़ी चिंताओं के बारे में नैतिक जोखिम होता है। असैन्य और सैन्य परिस्थितियों में आबादी के बीच अंतर के सिद्धांत तथा बलों की तैनाती आनुपातिकता के सिद्धांत को समझौता किया गया है। डेटा पूर्वाग्रह के संदर्भ में देखते हैं कि एआई नस्लीय और लैंगिक पूर्वाग्रहों के डेटा से युक्त होती है, तर्कसंगत निर्णय निर्माण प्रभावित होते हैं। सैन्य क्षेत्र में एआई के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए भारत द्वारा कुछ कदम उठाए गए, जिसके अंतर्गत अलग अलग डोमेन में एआई के उपयोग में जुड़े शोध के लिए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन में समर्पित प्रयोगशालाएं स्थापित की गई हैं। डिफेंस एआई प्रोजेक्ट एजेंसी रक्षा और संगठनों में एआई आधारित प्रक्रियाओं को सक्षम बनाती है। सुर्खियों में रहे अभ्यास के अंतर्गत आता है पहला अभ्यास तर्कस। तर्कस किस देश के बीच अभ्यास हुआ है? यह भारत और अमेरिका के बीच तर्कस अभ्यास को आयोजित किया गया है। इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड और यूएस स्पेशल ऑपरेशन फोर्स ने भाग लिया। इसमें पहली बार रासायनिक, जैविक, रेडियोलॉजिकल और न्यूक्लियर आतंकी गतिविधियों के बीच प्रतिक्रिया मिशन के रूप में एक वेडिलेशन अभ्यास का अनुकरण किया गया है। धर्म गार्जियन यह भारत और जापान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है। दस्तलिक से भारत और उज्बेकिस्तान के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास और अभ्यास डिजर्ट फ्लैग एट यह प्रतिवर्ष आयोजित होने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय बहु बहुपक्षीय हवाई हवाई अभ्यास है। इसे संयुक्त अरब अमीरात, Bharat, France, Kuwait, Australia, United Kingdom, Bahrain, Morocco, Spain, Korea गणराज्य और संयुक्त राज्य अमेरिका की सेनाएं हिस्सा लेती हैं।
अब आता है स्पाई बैलून के बारे में। अमेरिकी वायुसेना के लड़ाकू विमान ने दक्षिणी कैरोलिना के तट पर स्पाई बैलून को नष्ट कर दिया है। स्पाई बैलून अत्यधिक ऊंचाई से निगरानी करने वाले उपकरण होती है, जिनको आमतौर पर अस्सी हज़ार से एक सौ बीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर संचालित किया जाता है। यह खुफिया सूचना एकत्र करता है तथा अन्य सैनिक अभियानों पर भाग लेता है। यह इच्छित जानकारी तस्वीरों को कैप्चर करने के लिए गैस से भरी सफ़ेद के नीचे सफ़ेद वस्तु के नीचे लगे कैमरों और इमेजिंग उपकरणों से लैस होता है। इसके लाभ में देखते हैं कि यह उपकरणों की तुलना में अधिक लागत प्रभावी होता है। यह किसी क्षेत्र को नज़दीक से स्कैन कर सकता है, लक्ष्य की स्पष्ट उच्च रेजोल्यूशन वाली छवियों को कैप्चर कर सकता है। इसका नुकसान हवा के बहाव की वजह से मार्ग से भटक सकता है। अब आता है long range artillery weapon system के बारे में। Long range artillery weapon system यह भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने लिमिटेड ने इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता तीनों सेनाओं के L O R A long range alternative weapon system हथियार प्रणाली के घरेलू निर्माण और आपूर्ति पर आधारित होता है। यह इजराइल द्वारा विकसित और संचालित हथियार प्रणाली है जो कम मारक दूरी, सड़क से परिवहन में सक्षम और भूमि और समुद्र से लॉन्च की जाने वाली ठोस ईंधन युक्त बैलिस्टिक मिसाइल है। इसको 10 मीटर सर्कुलर एयर प्रोबेबिलिटी के सटीक के स्तर पर अलग अलग दूरियों के लिए बैलिस्टिक हमले करने की क्षमता प्रदान करती है। इसके संदर्भ में यह 600 किलोग्राम तक के वॉरहेड तक ले जाने में सक्षम है। अब आता है कवच 2023 के बारे में। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो तथा भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के रूप में कवच 2023 को लॉन्च किया गया। कवच 2023 एक राष्ट्रीय स्तर का हैकाथॉन है, जिसका उद्देश्य इक्कीसवीं सदी की साइबर सुरक्षा और साइबर अपराध की चुनौतियों से निपटने के लिए नवीन विचारों तथा तकनीकी समाधानों की पहचान करना है। यह दो चरणों में आयोजित होता है। इसमें शिक्षण संस्थानों और पंजीकृत स्टार्टअप्स के युवाओं को हिस्सा लिया गया है। यह विजेता टीम टीम को पुरस्कार राशि के रूप में 20 लाख रुपए दिए जाएंगे, प्रदान किए जाएंगे उसके संदर्भ में। यहाँ पर हमारा सिक्योरिटी से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।